ज़मीर ज़िंदा रख कबीर ज़िंदा रख, ज़मीर ज़िंदा रख कबीर ज़िंदा रख, बन जाए अगर सुल्तान तो दिल में वो फ़कीर ज़िंदा रख, हौसले की तरकस में वो तीर ज़िंदा रख, ज़िंदगी में चाहे सब कुछ, ज़िंदगी में चाहे सब कुछ मगर जीतने की उम्मीद ज़िंदा रख। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Operation Vijay में। दोस्तों मैं हूं अखिलेश यादव। आज हम लोग एडवांस मैथ में एक नया चैप्टर चैप्टर स्टार्ट करेंगे। ऐसे मजबूती से हमने बीजगणित यानी कि आपका अलजेब्रा पढ़ाया था, उसी मजबूती के साथ हम लोग trigonometry यानी त्रिकोणमिति भी देखेंगे। ठीक, तो एकदम ध्यानपूर्वक देखिएगा दोस्तों। trigonometry यानी जिसे कहते हैं हम लोग त्रिकोणमिति, त्रिकोणमिति। ठीक, अब देखिए नाम से ही स्पष्ट है trigonometry यानी कि त्रिकोणमिति, त्रिकोण फिर मिति। त्रिकोण में मतलब होता है तीन कोणों वाली भुजाओं का माप ही trigonometry यानी त्रिकोणमिति कहलाता है। आई बात समझ में? देखिए नाम से ही स्पष्ट हो रहा हो रहा है त्रिकोणमिति, मिति मतलब होता है माप, और त्रिकोण त्रिकोण मतलब होता है आपका तीन कोणों वाली भुजाओं का माप। ठीक, तो तीन तीन कोणों वाले भुजाओं का माप ही क्या कहलाता है आपका trigonometry यानी त्रिकोणमिति। आपने देखिए इसमें आप चाहे जो भी पढ़े हो ना पढ़े हो, कभी भी trigonometry के बारे में जानते हो चाहे ना जानते हो, तो एकदम Basic से स्टार्ट करेंगे। Basic कुछ होता नहीं है। Basic इसमें क्या है कि साइन बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण होता है आधार, कॉस बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण होता है, टेन बराबर क्या होता है, जो है लंब बटे आधार होता है, या टेन बराबर साइन बटे कॉस थीटा होता है। ये सब यही Basic है और कुछ Basic तो है नहीं इसमें। ये आपको चाहे आप जानते हो ना जानते हो, इसका तो उपयोग आपके क्वेश्चन में अवश्य होगा। ठीक, तो जैसे जैसे हम लोग बढ़ते जाएंगे आगे वीडियो में, वैसे वैसे हम लोग हम आपको बता रहे हैं, गारंटी दे रहे हैं दोस्तों कि डायरेक्ट आप जो है मान रखेंगे। पहले तो ये Basic आइडेंटिटी समझ लीजिए, उसके बाद डायरेक्ट आप मान रख के कुछ सेकंडों में आंसर देंगे बड़े से बड़े क्वेश्चनों को। ठीक, तो लेकिन उससे पहले आपको Basic आइडेंटिटी पता होना चाहिए, तब जो है आपका और जा अच्छे से मजबूती के साथ जो है आपका आगे वाली वीडियो समझ पाएंगे। तो एकदम कंसंट्रेट होकर समझिए। जैसे देखिए, जैसे मान लीजिए आप चाहे जहां हम लोग जैसे खड़े हैं यहाँ पे, अगर ये यहाँ पे कोई लंबवत, लंबवत कोई मीनार जैसे है या कोई मकान है लंबवत, यहाँ पे इस तरह है और मकान के सामने हम लोग खड़े हैं, ठीक। तो इसका हम पहले क्या देखेंगे, पहले इसकी क्या कहेंगे कि ये सबसे ल, ये कितना लंबा है या कितना दूरी है, पहले इसकी लंबाई देखते हैं। ये इस तरह अगर कोई चीज़ है, मतलब कि इससे अगर यहाँ पे हम लोग हैं, यहाँ पे अगर आप हैं, मतलब आपका मतलब कि आपकी आंखें अगर यहाँ पे हैं तो यहाँ से एंगल का हम आपको एंगल निर्माण करना बता रहे हैं कैसे बनता है। तो जैसे आपके सामने कोई मीनार या कोई भवन है तो ये देखेंगे तो पहले पहली बात कहेंगे कि ये कितना में कितना मीटर लंबा है या कितना फुट लंबा है। तो ये जो लंबा है इसी को कहते हैं हम लोग लंब। क्या कहते हैं? लंब, जिसे कहते हैं अंग्रेजी में परपेंडी पेंडिकुलर कुलर, ठीक। इसका नाम दिए हैं कितना लंबा है, परपेंडिकुलर। ये दूरी जो है जिस जिस भी धरातल पे, जिस जिस भी धरातल पे जिसके भी मतलब जिसके भी सापेक्ष हम लोग खड़े होते हैं उसे हम कहते हैं बेस। बेस मतलब इसे कहते हैं आधार। क्या कहते हैं, इसका नाम क्या रखें, आधार यानी बेस, ठीक। अब देखिए यहाँ पे अगर हमें जाना है, यहाँ पर जाना है तो हमारे पास दो रास्ते हैं। एक तो आप इस तरह जाएं पहले आधार से, फिर लंबवत जाए तब यहाँ पे पहुँचेंगे। एक दूसरा रास्ता और है हमारे पास कि एक हम डायरेक्ट यहाँ पे पहुँच जाएं, तो इसे हम जो कहते हैं, इसे कहते हैं दोस्तों, ये डायरेक्ट जो यहाँ पे सीधे हमने पहुँचा इसे कहते हैं कर्ण। क्या कहते हैं, कर्ण नाम दिया। और इसका नाम क्या है अंग्रेजी में, हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस, टेनियस, ठीक, हाइपोटेनियस नाम है। ये कोई विशेष नाम नहीं रखा गया है, कोई नाम पहले रखा होगा, किसी भी चीज़ को पहले माना जाता है कि ये होता है तब, नहीं तो ये कहीं से रिसर्च करके नहीं बनाया गया है कि ये बेस है, ये लंब है, ये हाइपोटेनियस है, ठीक। तो ये हो गया। ये सिर्फ होता किसमें है, ये होता है दोस्तों 90 डिग्री एंगल में। ये ये वाली भुजा जो कर्ण होती है इन दोनों भुजाओं से बड़ी होती है। तो यहाँ से आपने ये जान जानते होंगे कि कर्ण का स्क्वायर बराबर, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर होता है, ठीक। तो यहाँ पे अब हम लोग ये लंब हो गया तो इसे लंब डायरेक्ट इसको हम पी से डिनोट करेंगे, समझिएगा। और ये बेस यानी बेस आधार है तो इसे बी से डिनोट करेंगे। ये कर्ण है इसे हाइपोटेनियस यानी इसे हम एच से डिनोट करेंगे। तो यहाँ से आप यहाँ से आप अगर आप रेशियो पहले तो ये समझ गए, तो ये पहले रेशियो की बात करें। अगर हमें लंब और कर्ण कर्ण का रेशियो निकालना हो, यानी कि P बटे में H का मान निकालना हो, तो क्या इसको हमने नाम दे दिया साइन थीटा। क्या नाम दे दिया? Sine theta. P बटे में H यानी लंब बटे में कर्ण बराबर क्या नाम दे दिया? Sine theta. अगर इसी का उल्टा करें, यानी कि जब हमने लंब और आधा कर्ण में रेशियो निकालना, तो यहाँ पे कर्ण और लंब का रेशियो निकाल लीजिए, एच बटे में पी, तो इसका नाम दे दिए हम लोगों ने कोसेक थीटा। क्या? Cosec theta. देखिए कोई विशेष नाम नहीं है, सिर्फ नाम रखा गया है कि ये इसको अगर ये लंब बटे में कर्ण है तो इसे साइन थीटा नाम दे दिए, ये जो है कर्ण बटे में लंब है तो इसे कोसेक थीटा नाम दिए। यानी कि P बटे में H और इसी का उल्टा H बटे में P है। जब ये दोनों आपस में उल्टे हैं तो ये भी आपस में उल्टे होंगे, यानी साइन थीटा बराबर एक बटे में कोसेक थीटा होता है। साइन थीटा बराबर होता है एक बटे में कोसेक थीटा। अब कोसेक थीटा को इधर लाएंगे तो साइन थीटा बराबर sine theta into cosec theta बराबर एक होता है। ये अभी आप ये सूत्र हैं, हम जितना हम आपको बताते चल रहे हैं ये सब सूत्र हैं, ये सब जानिए क्योंकि इसका प्रयोग आगे होगा। ठीक, तो ये आपने इस तरह जान लिया। अगर आप ये तो इतना हुआ, अगर हम इसे बताएं दोस्तों, ये देखिए, अगर यही था आपका, इसे लंब यानी P से डिनोट करेंगे और इसे B और ये H यानी कर्ण आधार लंब। अब ये तो साइन का बात हुई, अगर ये अभी आपने लंब और कर्ण में रेशियो देखा, अगर हमें आधार और कर्ण में रेशियो देखना हो यानी B बटे में H का मान, तो इसका नाम दे दिया हम लोगों ने क्या, कॉस थीटा। ठीक, अब यानी कि आधार और कर्ण में रेशियो देखें, अब उसी को अगर हम कर्ण और आधार में रेशियो देखें तो इसका नाम दे दिए हम लोगों ने सेक थीटा। जब ये यानी कि B बटे में H का उल्टा है H बटे में B, तो जब ये उल्टा है तो ये भी आपस में उल्टे होंगे, यानी कि कॉस थीटा बराबर वन बाई सेक थीटा। ठीक, तो सेक थीटा बा इधर चला जाएगा तो cos theta into sec theta बराबर एक होता है, यानी कि कॉस थीटा बराबर होता है आधार बटे कर्ण और जो है सेक थीटा बराबर होता है कर्ण बटे आधार, और कॉस थीटा बराबर होता है वन बाई सेक थीटा, यानी कि कॉस और सेक एक दूसरे के विपरीत होते हैं, यानी कि cos theta into sec theta बराबर एक होता है। ठीक, अभी तो आपने ये साइन और कॉस का देखा, अगर हम टेन और कॉट का देखें तो उसमें क्या है, देखिए अभी आपने लंब और कर्ण में रेशियो देखा, आधार और कर्ण में रेशियो देखा। अगर आपको ये लंब और आधार में रेशियो पता करना हो, यानी कि P बाई एच में और P बाई बी में, तब इसका नाम दे दिए दोस्तों टेन थीटा। ठीक, जब आपने लंब बटे में P देखा तो आधार यानी B, आधार और लंब में रेशियो क्या होगा, यानी B बटे में P बराबर होगा आपका, इसका नाम दे दिया हम लोगों ने कॉट थीटा, यानी P बटे में H बरा, P बटे में H का उल्टा B बटे में H है, यानी tan थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार, और कॉट थीटा बराबर होता है आपका आधार बटे में लंब होता है। जब ये दोनों आपस में उल्टे हैं तो ये भी आपस में उल्टे होंगे, यानी tan थीटा बराबर होता है वन बाई कॉट थीटा। ठीक, तो tan थीटा इंटू ये चला जाएगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि cot theta tan theta into cot theta बराबर एक होता है। ठीक, तो tan और कॉट में विपरीत संबंध होते हैं, साइन और कोसेक में, और कॉस और सेक में विपरीत संबंध होते हैं। और एक चीज़ देखिए, tan थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटे में कॉस थीटा। जब आपको, जब इसका मान यहाँ पे रखेंगे, देखिए साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे में कर्ण, यानी कि P बाई एच होता है, और कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटे में कर्ण, यानी B बाई एच होता है। H से H कट गया तो क्या बचा, P बटे में B बचा कि नहीं, यानी कि P बटे में B को क्या लिख सकते हैं हम लोग, साइन थीटा बटे में कॉस थीटा लिख के, चाहे इस तरह लिखे चाहे इस तरह, बात बराबर है। तो यहाँ से आप यानी tan थीटा बराबर एक और मान प्राप्त कर लिए, साइन थीटा बटे में कॉस थीटा होता है। जब देखिए आपको पता है कि टेन का उल्टा कॉट होता, कॉट हो, कॉट होता है, तो यहाँ पे भी होगा कॉट, तो कॉट थीटा बराबर होगा आपका कॉस थीटा बटे में साइन थीटा। ठीक, ये तो सभी आपने आप हमने आपको ये बेसिक आइडेंटिटी बताया। एक चीज़ होता है दोस्तों, देखिए अभी हमने आपको कहा कि जहाँ से हम लोग देखते हैं उसके सामने की भुजा जो है लंब होती है, जैसे ये मान लीजिए है, ठीक, अगर हमने आपकी आंखें यहाँ पर है, आपकी आंखें सपोज करिए यहाँ पे, यहाँ से आप देख रहे हैं, यहाँ यानी कि थीटा डिग्री का एंगल बन रहा है, जहाँ से आप देखेंगे यानी जहाँ से एंगल बनेगा उसके सामने की भुजा लंब कहलाती, यानी जो है परपेंडिकुलर कहलाता है, और ये जो है ये आधार होता है यानी बेस होता है। हाइपोटेनियस ये निश्चित होता है, यानी कर्ण जो है बदलता नहीं है एंगल के बदलने पे। अब देखिए जैसे ही आप यहाँ पे चले गए, यानी ये आपकी आंखें यहाँ पे आ गई, ये यहाँ पे आ गई, यहाँ से देखने लगे, ये थीटा हो गया, तो अब जो है आपका लंब बदल जाएगा, इसके सामने की भुजा ये कहलाएगी और लंब आपका परपेंडिकुलर यहाँ पे हो जाएगा। और इसका ये जिसके जिसके सापेक्ष बनता है 90 डिग्री, जिसके सापेक्ष बनता है, ये अगर एक लंब है तो दूसरा आधार होगा यानी बेस होगा। तो ये कर्ण जो है हाइपोटेनियस जो है आपका निश्चित रहता है, ये बदलता नहीं है। ठीक, अगर आपको अगर दे दे कि साइन साइन थीटा बराबर साइन थीटा, अगर इसमें थीटा है तो लंब यहाँ पे लेंगे, लंब बटे में कर्ण। अगर जैसे आपको दे दे कि साइन थीटा यहाँ पे आ गया तब लंब बटे में कर्ण यहाँ पे हो जाएगा। क्लियर, ये समझें बेसिक आइडेंटिटी। चलते हैं अब हम लोग क्वेश्चनों पे तो और अच्छे से समझेंगे। ठीक, देखिए दोस्तों अब आपके सामने क्वेश्चन है, जैसे कि अगर दे दे ए बी बराबर दिया है बारह, बी सी बराबर दिया है आपका ए बी बराबर बारह, यहाँ पे सी ए सॉरी ये सी ए बराबर जो है ए सी यानी सी ए बराबर पाँच दिया है, तो आपसे ये पूछा है ए सी ये वाला भुजा पूछा है आपसे, और कहा है कि सभी जो है बेसिक आइडेंटिटी इसका यानी कि ये जो है sine cos tan cosec sec का सभी मान बताइए। तो देखिए ये आपको दिया है बारह और ये दिया है आपका पाँच और ये आपसे निकालने के लिए बोला है। तो कर्ण बराबर क्या होता है, यानी कि बी सी बराबर होता है अंडर रूट ए बी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर, यही होता है ना। कर्ण बराबर कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। जब इसका स्क्वायर हटाएंगे तो ये इधर अंडर रूट लग जाएगा। तो यहाँ से होता है आपका बारह के यानी एक सौ चौवालीस, ए बी बराबर बारह है तो इसका वर्ग करेंगे एक सौ चौवालीस प्लस पाँच का वर्ग करेंगे पच्चीस आएगा। तो यहाँ से आ गया आपका कितना एक सौ उनहत्तर। अब ये बी सी बराबर एक सौ उनहत्तर, तो ये एक सौ उनहत्तर किसका वर्ग वर्ग है, यानी इसका वर्गमूल निकालेंगे तो तेरह आएगा, यानी ये आ गया ये भुजा आ गई आपको तेरह। तो जब ये भुजा प्राप्त हो गई तो आपसे पूछा है कि बताइए सभी बेसिक आइडेंटिटी बताइए, यानी कि साइन थीटा, फिर कॉस थीटा, फिर टैन थीटा, फिर कॉट थीटा, यानी फिर सेक थीटा और कोसेक थीटा बराबर सबको पूछा है आपसे। स थीटा है, थीटा के सामने एक भुजा लंब, जब यहाँ पे थीटा तो इसके सामने भुजा ये लंब, ये आधार, ये कर्ण। तो साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे में कर्ण, यानी पाँच बटे में तेरह होगा। कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटे में कर्ण, यानी बारह बटे तेरह होगा। और टैन थीटा बराबर होता है लंब बटे में आधार, यानी पाँच बटे में तेरह। और जो है कॉट थीटा बराबर होता है आधार बटे में लंब, यानी कि बारह बटे में पाँच। और उसी तरह सेक थीटा बराबर क्या होता है, कर्ण बटे में आधार यानी कि तेरह बटे में बारह, और कोसेक थीटा बराबर होता है कर्ण बटे में लंब यानी कि तेरह बटे में पाँच। सभी Basic आइडेंटिटी आपको इस तरह दे के, मान दे के दो भुजा और सबको इस तरह Basic आइडेंटिटी पूछ देगा। ठीक, आप तो यहाँ पे ये चीज़ देख लिए, अगर आपको यहाँ पे ये दे, इसमें अगर आपको पता होना चाहिए, वीडियो रोक के लिख लीजिएगा। देखिए साइन ए बराबर तीन बटे पाँच दिया है। अब देखिए साइन ए, यहाँ पे कंफ्यूजन मत करिए कि ये रट के बैठिए कि यही लंब है, यही लंब नहीं होगा, जो है साइन ए का यानी कि एंगल ये दे दिया है तो एंगल ये है तो इसके सामने एक भुजा लंब ये परपेंडिकुलर ये होगी, ये जो है आपका बेस होगा, आधार होगा, और ये आपका कर्ण होगा। आई बात समझ में? तो ये जब साइन ए का जैसे कह दे कि साइन सी कहे तब आपका लंब ये हो जाएगा, लेकिन साइन ए कहा है तो लंब ये हो जाएगा, इसके सामने की भुजा ये है तो ये लंब, ये आधार, ये कर्ण होगा। तो साइन बराबर क्या होता है, लंब बटे में कर्ण, यानी कि तीन और ये पाँच होगा। तो ये लंब है आपका, ये कर्ण है, और ये ये तीन, ये पाँच, तो इसको अगर निकालना हो तो डायरेक्ट निकालिए, क्या होता है जब कर्ण, कर्ण बराबर, कर्ण का स्क्वायर बराबर आपका पता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। चिंता मत करिए, बड़े से बड़े क्वेश्चनों को पहले देखेंगे, पहले थोड़ा सा Basic समझ लीजिए। इतना बराबर इतना होता है, हमें चाहिए क्या, आधार चाहिए, तो आधार का स्क्वायर बराबर होता है कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर। तो यानी कि कर्ण का क्या है पच्चीस, यानी इसका पच्चीस, पाँच का स्क्वायर करेंगे पच्चीस और लंब का स्क्वायर करेंगे तीन यानी नौ, घटेगा ये आएगा सोलह। अब इसका वर्गमूल निकालेंगे तो आएगा आपका चार, यानी ये आ गया आपका चार। कभी भी अगर ये तीन दिया रहे, ये पाँच दिया रहे तो ये जो है चार होगा, या ये चार दिया रहे, ये पाँच दिया रहे तो ये तीन होगा, ये चार, ये तीन, ये प, तो ये पाँच होगा। चार तीन पाँच वाला ये सिस्टम जो है अपने आप जानिए। पाँच जो है हमेशा और हमेशा जो है कर्ण होगा, लंब और आधार बदल सकते हैं। जब आपको ये पता चल गया साइन ए, तो आपसे पूछा है सभी Basic आइडेंटिटी, यानी कि कॉस ए, फिर जो है टेन ए, टेन ए, फिर कॉट ए, फिर जो है आपसे सेक ए, फिर कोसेक ए, कोसेक ए, और सभी में लंब जो है यही होगा, इसके सामने एक भुजा ये लंब। कॉस बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण, आधार ये है तो यानी कि चार बटे में कर्ण ये है यानी पाँच, और टेन बराबर होता है लंब बटे में आधार, तो लंब यानी टेन ए कहा है तो टेन ए यानी कि लंब ये होगा तीन बटे में ये चार होगा, यानी कि तीन बटे में चार। अगर यही पे दे दे कॉट ए की जगह पे कॉट सी दे दे तो कॉट सी अगर पूछ दे तो ये सी पूछा है, कॉट जैसे सी कहे इसके सामने एक भुजा ये लंब है, यानी कि ये लंब हो गई तो ये आधार हो गया। जब ये आधार हो गया तो आधार बटे में लंब होता है कॉट बराबर, यानी कि तीन बटे में चार। यही Basic चीज समझिएगा, जैसे एंगल बदलेगा उसका लंब भी बदल जाएगा। और से के बराबर सेक ए पूछा है तो लंब ये हो गया, से के बराबर होता है जो है कर्ण बटे में आधार, यानी कि कर्ण ये है आधार ए है, तो यानी पाँच बटे में चार। और कौसेक ए पूछा है दोस्तों, तो कौसेक ए, ए पूछा, ए न कि सी, तो इसके सामने की भुजा ये लंब, तो कौसेक के बराबर होता है कर्ण बटे में लंब, यानी पाँच बटे में तीन, पाँच बटे में तीन। ये Basic चीज़ें समझ में आई बात। तो चलते अब हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे। तो अब आपको दिया है क्वेश्चन, अब इस तरह क्वेश्चन अभी आपने Basic चीज़ें समझ में आई तो ये चीज़ें बहुत अच्छे से समझेंगे। देखिए दिया है टेन थीटा बराबर में दिया है बारह बटे में तेरह, तो आपसे two sine two sine theta into cos theta बटे में cos theta cos square theta minus sine square theta पूछा है। आपको पता है कि sine square theta plus cos square theta बराबर जो है एक होता है, न कि cos square theta minus sine square theta. ये चीज़ें भूल मत करिएगा, ठीक। ये सब basic identity one plus tan square theta बराबर जो है सेक स्क्वायर थीटा होता है। ये जैसे जैसे आगे वीडियो बढ़ेंगे तो वैसे वैसे आपको धीरे धीरे बताते चलेंगे। पहले यहाँ पे देखिए टेन थीटा बराबर दिया है कि बारह बटे में तेरह, तो यहाँ से two sine theta into cos theta बटे में cos theta square minus sine square theta पूछा है। तो यहाँ से देखिए टेन थीटा बराबर दिया है, तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, हमने आपको बताया था टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटे में कॉस थीटा, यानी कि साइन थीटा बटे में कॉस थीटा बराबर बारह बटे में तेरह लिख सकते हैं। टेन थीटा को इतना लिख सकते हैं, तो ये इस तरह लिख दिए, ठीक। तो यही मान जो है इसके सामने के मान ये हो गया और इसके सामने का मान ये हो गया। अब डायरेक्ट उठ जहाँ पे साइन है वहाँ पे बारह रखिए, जहाँ पे कॉस है वहाँ पे तेरह रखिए। तो देखिए टू इंटू साइन थीटा यानी कि बारह गुणे कॉस थीटा यानी तेरह बटे में कॉस स्क्वायर थीटा यानी कि तेरह का स्क्वायर, तेरह का square minus sine square theta यानी बारह का स्क्वायर। तो क्या हो जाएगा आपका, यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा तीन सौ बारह बटे में तेरह का स्क्वायर होगा एक सौ उनहत्तर और जो बारह का होगा स्क्वायर एक सौ चौवालीस, एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चौवालीस घटाएंगे तो आएगा पच्चीस और इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ बारह बटे में पच्चीस। इस क्वेश्चन का आंसर ये आ गया। आई बात समझ में? तो इस तरह आपने इस जो है टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटे में कॉस थीटा तोड़ के इस तरह लगा सकते हैं, ठीक। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग। आपके सामने ये दो क्वेश्चन है, sine theta plus cosec theta बराबर तीन सही एक बटे तीन दिया है, तो sine square theta plus cosec square theta पूछा है। और दूसरा क्वेश्चन है Tan theta plus one by tan theta बराबर दो, तो tan square theta plus one by tan square theta बराबर आपसे पूछा है। तो देखिए डायरेक्ट हमने एक तो Basic चीज़ है आपको कि इसका जो है स्क्वायर करेंगे, यानी कि ये sine square theta plus cosec square theta कैसे आएगा, जब इसका हम दोनों पक्षों का होल स्क्वायर करेंगे तो sine square theta plus cosec square theta plus two sine theta cosec theta, फिर इधर का स्क्वायर करके तब जाके आएगा। लेकिन आपको ऐसे नहीं करना है, क्या करना है, sine theta plus cosec theta बराबर तीन सही एक बटे तीन को क्या लिख सकते हैं, तीन प्लस एक बटे तीन, इस तरह लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो देखिए ये साइन जो है तुलना कर दीजिए, साइन जो है जो है साइन थीटा बराबर तीन और कोसेक थीटा बराबर एक बटे तीन, तो यानी यहाँ से आ गया आपका, तो इसका स्क्वायर चाहिए आपको, यानी कि इसका स्क्वायर कर दीजिए, तीन का स्क्वायर प्लस वन बाई तीन का स्क्वायर, तो कितना आ गया आपका, ये आ गया नौ प्लस एक बटे में नौ, यानी नौ नवा इक्यासी, एक बयासी बटे में नौ। इस क्वेश्चन का आंसर देखिए आप डायरेक्ट इस तरह लगा सकते हैं, नहीं तो दोनों पक्षों का वर्ग करिए, फिर इसका वर्ग करिए, घटाइए जोड़िए तब जाके। उसी तरह आप देखिए दिया है tan theta plus one by tan theta बराबर टू, तो जैसे स्क्वायर पूछे तो दोनों पक्षों का स्क्वायर कर दीजिए, तो स्क्वायर करके लगाएंगे तो A square plus B square plus two, two into tan theta plus into one by tan theta होगा। लेकिन इतना नहीं करना है, आपको एक झलक दिखा दे कि कैसे मान रख के लगाएंगे। थीटा बराबर ऐसा मान रखिए tan theta का कि दो प्राप्त हो जाए, तो थीटा बराबर आप जो है पैंतालीस डिग्री रखेंगे, रखने पर अगर यहाँ पे 45 डिग्री रखेंगे तो tan theta का tan 45 अंश का मान होता है एक, एक प्लस एक बराबर दो हो जाएगा। वही मान यहाँ पे रख दीजिए tan 45 का, यानी कि tan 45 का होता है एक, एक का यहाँ पे स्क्वायर करेंगे प्लस वन बाई एक का स्क्वायर यहाँ पर भी सेम चीज़ है, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, एक प्लस एक यानी कि दो आ गया आंसर। ठीक, चाहे आप इसका स्क्वायर करके Basic चीज़ लगाइए, चाहे आप डायरेक्ट इस तरह मान रख के, ऐसे ही हम लोगों ने, हम लोग जो है आगे के वीडियो में मान रख रख के डायरेक्ट जो है बड़े से बड़े क्वेश्चनों को चुटकियों में सॉल्व करेंगे। ठीक, तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के बीच में शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।